नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। मणिपुर पर इंडिया ने घेरा मोदी सरकार को। संसद का मानसून सत्र ऐसा लग रहा है मणिपुर के नाम पर ही स्वाहा होने जा रहा है। संसद के भीतर चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा, विपक्ष की आवाज को दबाने, उसकी मांग को दबाने के लिए मोदी सरकार, उनके मंत्रियों ने, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा अध्यक्ष, सबने सारे दांव पेच आजमाने शुरू कर दिए हैं। इसी क्रम में आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह को जिस तरह से पूरे मानसून सत्र से बाहर किया गया है, निलंबित किया गया है, लगता है यह टकराव बहुत बढ़ेगा। सबसे सीधा सवाल, इतना अकूत बहुमत होने के बाद भी तीन मई से जो डबल इंजन की सरकार है मणिपुर में, उस जो घिरी हुई है, जिस तरह से हिंसा का दौर चल रहा है, आखिर क्यों, क्या वजह है कि मोदी जी संसद के भीतर सघन चर्चा, विस्तृत चर्चा करने से बच रहे हैं? इसका कारण है तो क्या है? मणिपुर पे चर्चा करने से पहले मणिपुर में जो हैवानियत का दौर चल रहा है उसे महसूस करने के लिए देखिए यह वीडियो, बहुत अहम वीडियो है ये। यह जो महिला के साथ सामूहिक बलात्कार हुआ, जिसकी नग्न परेड कराई गई, उनके पति कह रहे हैं मीडिया से और पूरी दुनिया से।
मैं इतना दुख हूँ, मैं अपना देश के लिए, रक्षा के लिए तो श्रीलंका में भी आईपी कैंप में थे और कारगिल में भी थी, और जो कि अपना जवानी में मैंने जंग लड़ा है और कई सी आई में, और मेरा खंडान में सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी जो हमारा ताल्लुक है हिस्सा लिया, और जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी शहीद हुआ है। और मेरा बाप दादा लोग है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी जो मेरा दादा दो भाई है, इन लोग भी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में युद्ध में हिस्सा लिया है। लेकिन मैं इतना दुखी हूँ, मैं यहाँ इतना साल नौकरी करके घर में पेंशन आने के बाद ऐसे हादसा हुआ है, अपना गांव को रक्षा नहीं कर पाता और अपना परिवार, अपना बीबी को रक्षा नहीं कर पाए, और अपना जो कमाई हुआ, अपना घर द्वार, अपना संपत्ति पूरा बर्बाद हो चुका है, रक्षा नहीं कर पाए। सोच के मैं बहुत दुख लगता हूँ। और ये कैसे ऐसे कभी होने की उम्मीद भी नहीं थी। देश का देश का लड़ाई तो देखा और सी आई ऑप्स का तो लड़ाई देखा है, लेकिन इसी बार जो हुआ है मैं कभी देखा भी नहीं है, कभी सोचा भी नहीं है। इसलिए मैं बहुत दुख के साथ इतना मैंने जो फौज के अंदर ही देश सेवा किया है, लेकिन मैं रिटायर आने के बाद अपना फिर भी बोलना चाहता हूँ, अपना परिवार, अपना घर, अपना गांव, अपना बीबी इज्जत भी बचा नहीं पाया।
दोस्तों, ये जो वीडियो आपने अभी देखा, इसमें जो शख्स बोल रहे हैं, जिस तरह से वो अपने दुख को बाकी भारत के साथ साझा कर रहे हैं और बताना चाह रहे हैं सरकार को, सीधा सीधा सवाल सरकार के साथ है कि मणिपुर में जो हो रहा है वह कोई नॉर्मल परिघटना नहीं है। और इससे पहले जिससे इस वीडियो का संबंध है, जिसने पूरी दुनिया को, सिर्फ देश को ही नहीं पूरी दुनिया को झकझोर दिया था, और मेरा साफ मानना है कि उस वीडियो को देखकर जो इंसान हिला नहीं, डरा नहीं, बलात्कारी भीड़ के खिलाफ गुस्से से भरा नहीं, और उस भीड़ को तैयार करने वाली मशीनरी, सोच और सिस्टम के खिलाफ सोचने पर मजबूर नहीं हुआ, उससे निश्चित तौर पर डायलॉग होना मुश्किल है। स्त्रियों को नंगा करने वाले बर्बर नंगे तंत्र को बचाने के लिए जो साजिशें हो रही हैं, उनकी एक झलक देश की राजधानी दिल्ली में संसद के भीतर जो चल रहा है मानसून सत्र, उसमें दिखाई दे रही है। उसी तरह से मीडिया के उन न्यूज एंकरों के शो में भी वही साजिश की बू आती है जो लगातार सरकार की तुहरी में अपनी तुरही मिलाते हुए, यानी सरकार के स्वर में अपना स्वर मिलाते हुए दर्शकों को यह बताने की कोशिश करते हैं कि मणिपुर में जो हो रहा है वह कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज नहीं है, क्योंकि वो बार-बार अपनी चर्चा में सरकार की ही तरह यह स्थापित करने की कोशिश करते हैं कि सिर्फ मणिपुर पे क्यों चर्चा होनी चाहिए, पश्चिम बंगाल में चर्चा क्यों नहीं होनी चाहिए, राजस्थान पे चर्चा क्यों नहीं होनी चाहिए, छत्तीसगढ़ में चर्चा क्यों नहीं होनी चाहिए। ये सारे जो तर्क गढ़े जा रहे हैं दोस्तों, दरअसल यह मणिपुर में जो निर्वस्त्र करके सामूहिक बलात्कार की जो शिकार महिलाएं हैं उनके साथ दोबारा अत्याचार करने जैसी हैं, क्योंकि ये सरकार और खास तौर से मणिपुर की वीरेंद्र सिंह सरकार, केंद्र में गृह मंत्री और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बेहतर कोई नहीं जानता कि जिस तरह से मणिपुर को 3 मई से हिंसा के हवाले कर दिया गया है, जिसका संज्ञान सुप्रीम कोर्ट लेता है और साफ-साफ कहता है कि हिंसा के लिए औरत का जिस्म जिस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है वह बर्दाश्त करने लायक नहीं है। लेकिन आप देखिए, संसद के बाहर खड़े होकर यह जिम्मेदार शख्स मंत्री क्या कह रहे हैं।
बार बार इनसे ये कह रहे हैं कि आपका सबसे बड़ा विषय मणिपुर पे चर्चा को लेकर के था और विपक्ष ने अनुरोध किया था कि आप मणिपुर की चर्चा को स्वीकार कर लीजिएगा, सत्र चलेगा। हमने मणिपुर की चर्चा स्वीकार कर ली। अब वो कभी उसका कहते हैं प्रधानमंत्री जी सदन में आए, कभी कुछ और कहते हैं। तो हमारे जो सांसद हैं वो कहते हैं भी मणिपुर की चर्चा हो, ओके, लेकिन बंगाल में क्या हुआ, वो तो पॉलिटिकल हिंसा थी, उस पर भी चर्चा होनी चाहिए। राजस्थान में क्या हो रहा है, उस पर भी चर्चा होनी चाहिए। तो चर्चा तो मणिपुर की होगी, लेकिन महिलाओं पे जो अत्याचार हो रहे हैं, इन टोटलिटी चर्चा करने में इनको आपत्ति क्या है, ये विषय।
जो हैवानियत है उससे किस तरह से मणिपुर की महिलाएँ, बहादुर महिलाएँ लड़ रही हैं, उन्हें निश्चित तौर पर हमारा सलाम बनता है। खास तौर से देखिए ये जो कुकी महिलाएँ जिनके साथ इतनी बर्बर घटना हुई, पूरे देश और दुनिया ने देखा कि किस तरह से उनकी नग्न परेड बलात्कारी भीड़ कराती है। आप देखिए उनकी हिम्मत, दिलेरी और संघर्ष का जज्बा। वे डरी नहीं, झुकी नहीं और सब कुछ झेलने के बाद भी सरेआम कहने को तैयार हैं कि उनके साथ ये जो हिंसा हुई है इसके पीछे कौन लोग हैं। वे बताने को तैयार हैं कि किस तरह से पुलिस ने उन्हें इस बलात्कारी भीड़ के हवाले किया। ये ऑन रिकॉर्ड बयान है। काश मोदी जी इस बयान को सुन पाते, काश मोदी जी सुन पाते और उनकी सरकार के तमाम मंत्री और महिला मंत्री सुन पाते। ये जो वीडियो आ रहे हैं वहाँ से, जो बता रहे हैं कि किस तरह से वहाँ की पूरी की पूरी सरकार इस बलात्कारी उन्मादी भीड़ के पक्ष में खड़ी हुई है। 3-4 मई की जो घटना है उसको 2 महीने बाद वीडियो आता है और उसके बाद भी केंद्र सरकार अपनी सरकार के खिलाफ, यानी मणिपुर में जो उसकी अपनी सरकार है, जो उसके मुख्यमंत्री हैं, उनके खिलाफ कोई एक्शन लेने को तैयार नहीं होती। इसी बीच तमाम तरह की नफरती ब्रिगेड में एक और खबर आती है। ये खबर ध्यान से देखिए, ये एएनआई ने जारी की थी। इसमें जानबूझ के एक मुसलमान का नाम डाला गया था और बताने की कोशिश की गई थी, उसे लिंक किया था मणिपुर की इस हिंसा से। बाद में जब सच सामने आया तो शांति से डिलीट कर दिया गया इस ट्वीट को। लेकिन हम सब जानते हैं कि मणिपुर में जो घटना हुई है और जो इस तरह की अनगिनत घटनाएँ हुई हैं, 6000 से अधिक एफआईआर हैं और सुनिए इस भाजपा के विधायक को। यह भाजपा का विधायक है और यह खुद कह रहा है न्यूज लॉन्ड्री को दिए अपने इंटरव्यू में कि किस तरह से जो बर्बर हिंसा चल रही है, जो साजिश है, उसमें मुख्यमंत्री शामिल हैं। और साथ ही साथ वो यह भी बता रहा है कि बड़े पैमाने पर पूरे राज्य में कुकी महिलाओं की लाशें पड़ी हुई हैं, मॉर्चरी में पड़ी हुई हैं और उनका कोई देखने वाला नहीं है, उन अपराधों का बयान लिखने वाला कोई शख्स नहीं है। सुनिए ये क्या कहना चाहते हैं।
Do you think if the video hadn't gone viral, Prime Minister Modi would not have spoken?
That is what the country thinks, and that is what it turned out to be. And that's why I had tweeted for the other cases that we, we discussed earlier on. Would it, should it require, necessarily require audio visuals of those cases also to surface for the Chief Minister, for the Prime Minister, for the Home Minister to notice?
इस हकीकत से मोदी सरकार भी आज की तारीख में इनकार करने की स्थिति में नहीं कि मणिपुर जल रहा है, सुलग रहा है, औरतों पर अकल्पनीय बर्बर यौन हिंसा हो रही है। लेकिन सरकार इस पे रूल 267 के तहत डिटेल चर्चा नहीं चाहती। विपक्ष की मांग है कि इसी रूल के तहत चर्चा हो। यह रूल बहुत अहम है क्योंकि इसके तहत विस्तृत चर्चा का प्रावधान है। संसद की तमाम और कार्रवाइयों को रोककर सिर्फ मणिपुर पर चर्चा सिर्फ विपक्ष की ही मांग नहीं है। इस दर्दनाक खौफनाक वीडियो को देखने के बाद तमाम भारतीय नागरिकों के दिमाग में जो सवाल है, उस सवाल का जवाब निश्चित तौर पर मोदी सरकार को देना ही होगा। लेकिन देखिए क्या बहाने रचे जा रहे हैं, बहुत दिलचस्प हैं बहाने।
हमने मणिपुर की चर्चा स्वीकार कर ली। अब वो कभी उसका कहते हैं प्रधानमंत्री जी सदन में आए, कभी कुछ और कहते हैं। तो हमारे जो सांसद हैं वो कहते हैं भी मणिपुर की चर्चा हो, ओके, लेकिन बंगाल में क्या हुआ, वो तो पॉलिटिकल हिंसा थी, उस पर भी चर्चा होनी चाहिए। राजस्थान में क्या हो रहा है, उस पर भी चर्चा होनी चाहिए।
सबसे पहले वो कह रहे हैं कि लोग मणिपुर पे चर्चा क्यों करना चाहते हैं, पश्चिम बंगाल में चर्चा क्यों नहीं करना चाहते। यहां पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के दौरान एक हिंसा का मामला जो पांचला में हुआ था, उसका जिक्र बार-बार कर रहे हैं। इसके बारे में पश्चिम बंगाल के डीजीपी का कहना है कि खुद वहां की विधानसभा में जो विपक्ष के नेता हैं और फैक्ट फाइंडिंग टीम गई और उन्होंने किसी ने इस तरह की किसी घटना का कोई जिक्र नहीं किया, यानी इस घटना के बारे में कोई प्रमाण नहीं है।
दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेके तमाम लोग जिक्र करते हैं राजस्थान का। राजस्थान में जोधपुर में एक दलित लड़की के साथ सामूहिक बलात्कार की घटना होती है। पुलिस का कहना है कि तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया। ये तीनों के तीनों भारतीय जनता पार्टी से जुड़े छात्र संगठन एबीवीपी के सदस्य बताए जाते हैं। और छत्तीसगढ़ का जिक्र होता है, अनगिनत राज्यों का जिक्र होता है जो मोदी जी पहले करते हैं सदन शुरू होने से पहले, और उसके बाद तमाम मंत्री लगातार संवाददाता सम्मेलन करके मीडिया के पास जाकर यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि दरअसल मणिपुर में कुछ खास नहीं हो रहा है। मेरा बहुत साफ मानना है कि अगर मोदी सरकार को इतनी चिंता है महिलाओं के सम्मान की, महिलाओं की इज्जत की, महिलाओं पर होने वाले हिंसा की, तो मणिपुर पर चर्चा शुरू कर दें वो। बाकी और राज्यों में जहां-जहां चर्चा करना चाहते हैं उसकी भी शुरुआत हो सकती है। लेकिन ये जो स्टेलमेट है, जो संसद में विपक्ष और पक्ष सामने खड़ा हुआ है, इससे एक बात साफ हो गई है कि मोदी सरकार चाहती है कि मणिपुर पर चर्चा ना हो, ये खुलासा ना हो, ये तथ्य ना आए कि मणिपुर में डबल इंजन की सरकार किस तरह से पूरी तरह से विफल रही और आज की तारीख में भी किसी भी एक शख्स के खिलाफ कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई। इतना हंगामा हुआ, वो जो वीडियो वायरल हुआ है, तमाम लोग साफ-साफ शब्दों में कह रहे हैं कि पुलिस साझीदार है हिंसा की। लेकिन बताइए, अभी तक क्या किसी अधिकारी के खिलाफ कोई कार्रवाई होती है? नहीं, क्योंकि शायद गुजरात का 2002 मॉडल दोहराने की कोशिश हो रही है। हम सब जानते हैं कि बिल्किस बानो, जिनके साथ गुजरात में 2002 में सामूहिक बलात्कार हुआ था, उनकी बच्ची को पत्थर पे पटक के मार डाला गया था, उनके साथ बलात्कार करने वाले, बच्ची को मारने वाले सारे लोग छोड़ दिए गए और उनका स्वागत सत्कार भारतीय जनता पार्टी और उससे जुड़ी संस्थाओं ने किया। शायद मणिपुर उसी दिशा में बढ़ता नजर आ रहा है। और वहीं देखिए दूसरी तरफ जो घटनाएं हो रही हैं, खास तौर से ज्ञानवापी से जो घटना हुई है, जिस तरह से ज्ञानवापी मस्जिद का ASI सर्वे होना और फिर जब मुस्लिम पक्ष गया सुप्रीम कोर्ट, उसे 26 जुलाई शाम 5 बजे तक की राहत दी गई। लेकिन तनाव किस तरह का है यहां हम सब जानते हैं कि चाहे बाबरी मस्जिद हो या उसके बाद ये तमाम मस्जिदें जिनको लेकर अलग-अलग ढंग के दावे हैं, ये सब ट्रिगर पॉइंट हैं वॉयलेंस के, हिंसा के और नफरत के। यहाँ पर ज्ञानवापी में 26 तारीख तक रिहाई मिलती है, थोड़ा स्पेस मिलता है, लेकिन बनारस के ही सर्व सेवा संघ में जिस तरह से बर्बरता का नंगा नाच होता है, जिस तरह से ये जो गांधी और विनोबा की जो विरासत है, इसे ध्वंस करने के लिए सारी की सारी मशीनरी एक साथ आ जाती है, कोर्ट से भी कहीं राहत नहीं मिलती। और जो लोग 1960 से लेकर अभी तक वहां रह रहे हैं, उन सबको बेदखल किया जाता है। संभवतः यही है बुलडोजर युग, संभवतः यही है संगोल युग, जिसमें हम सबका स्वागत है। और शायद बनारस की गंगा हो या मणिपुर हो, हर जगह लोकतंत्र की जो नग्न छवि है वही चारों तरफ छाई हुई दिखाई देती है। शुक्रिया।